दोस्तों, अक्सर रोजमर्रा की जिंदगी में आपने कई स्टूडेंट्स को ऐसा बोलते हुए देखा होगा कि उसने किसी College में एडमिशन लिया, एडमिशन कैंसिल हो गया, उसके बावजूद भी पेमेंट उस तक रिफंड नहीं पहुंची। आपने देखा होगा किसी University में किसी स्टूडेंट ने एडमिशन लिया, वो एलिजिबल नहीं था या किसी भी रीजन से University ने उसका एडमिशन कैंसिल कर दिया, बट उसकी फीस उस तक वापस नहीं पहुंची। बहुत बड़ी समस्या खड़ी होती है कंसल्टेंट्स के साथ में। जितने भी कंसल्टेंट्स एजेंट्स होते हैं जो कि छोटे से मार्जिन के लिए एडमिशंस पे काम करते हैं, और यही यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस गलत फ़ायदा उठाते हैं क्योंकि University और College वाले भी जानते हैं किसको वो ठग सकते हैं और किसको नहीं। दोस्तों, आपकी पेमेंट फंस जाए किसी College किसी University में, क्या आप स्टेप लेंगे, किस किस तरीके से पेमेंट अपनी वापस ले सकते हैं, और अगर ऐसी कोई University आपके साथ ऐसी कोई दादागिरी करे तो किस तरह से आप उसे कंप्लेंट कर पाएंगे, उसके बारे में बताऊंगा अपनी इस वीडियो में। दोस्तों, बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस YouTube channel पर जिसका नाम है University India. मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों, हमारे साथ कई सारे स्टूडेंट्स और लगभग सब्सक्राइबर की हम बात करें लगभग एक लाख अभी होने वाले हैं हमारे, और भी अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर हम देखें अगर फेसबुक पे लगभग सेवेंटी फाइव थाउजेंड हमारे फॉलोअर्स हैं वहां पर, इंस्टाग्राम पर भी काफ़ी लोग हैं। उसके अलावा जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, जो डेली मर्रा के लोग हैं, कई लोग हमारी हेल्प लेते हैं, मदद लेते हैं। दोस्तों, आपके साथ कोई भी परेशानी है, कोई भी अगर प्रॉब्लम बड़ी हुई तो हम आपके साथ College या University चलेंगे, ये हमारा वादा है आपसे। कोई पैसा खर्च नहीं होगा, हम आपकी मदद ज़रूर करेंगे। पर छोटी-छोटी बातें जो होती हैं उन्हें सिर्फ आप कमेंट कीजिए, मैसेज कीजिए, हम उस पर रिप्लाई कर देंगे आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं। दोस्तों, हम किसी भी तरह से किसी University, स्पेसिफिक किसी University या College के खिलाफ नहीं है, हम खिलाफ हैं इस व्यवस्था के। व्यवस्था क्या है कि यही University और College वाले जो हैं स्टूडेंट्स को और साथ में ही कंसल्टेंट्स को बेवकूफ़ समझते हैं। वो ये सोचते हैं इनको अपने अधिकारों के बारे में पता नहीं है, हम कुछ कर भी लेंगे तो हमारा क्या कर लेंगे, और ऐसा होता भी है छोटे छोटे केसेस के लिए। अगर मान लीजिए आपकी पेमेंट किसी College ने मार ली, एक सवा लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए मार भी लिया, तो आप क्या कर लोगे? हद से हद मारकर सिर्फ रिकवरी के लिए आप सूट डाल दोगे, या फिर आप कहीं कंप्लेंट कर दो, कंज्यूमर फोरम में चले जाओगे। कंज्यूमर फोरम तक जाने का तो लोगों को अपने इस अधिकार का पता ही नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा कर ही नहीं पाते, और कितनी सारी यूनिवर्सिटियों ने अब तक कंसल्टेंट्स और स्टूडेंट्स का पैसा हजम कर लिया है। दोस्तों, आप में से किसी भी स्टूडेंट का या फिर कंसल्टेंट का किसी भी University या College ने अगर पैसा खाया है और आप परेशान हो, पैसा लेकर वापस नहीं दिया, आपने पैसा छोड़ दिया या लेना है या आपके साथ ऐसा हुआ है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, हम बताएंगे आपको क्या करना चाहिए, और अगर हो सकेगा हम आपके साथ में खड़े भी होंगे। दोस्तों, आपके साथ किसी के साथ भी स्टूडेंट या कंसल्टेंट एजेंट के साथ में ऐसा अगर हुआ है तो आप क्या करेंगे? सबसे बड़ी गलती, आप सीधा पुलिस पे चले जाते हो। दोस्तों, पुलिस के अंदर कुछ नहीं करेगी, पुलिस के पास जाकर कुछ सॉल्यूशन निकलेगा भी नहीं। आप क्या कीजिए, कंप्लेंट कीजिए। आप पहले लिख कर दीजिए रजिस्ट्रार को, वीसी को, वो आपकी बात नहीं सुनते हैं। अगर College है तो कंसर्न University को जाओ, University है तो आप यूजीसी को जाओ।
वहाँ भी सुनवाई नहीं होती, सीधा कंज्यूमर फोरम में जाओ। कंज्यूमर फोरम में जाकर कंप्लेंट दीजिए कि मेरा पैसा इन लोगों ने ले लिया, एडमिशन हुआ नहीं है, इन इन कंडीशंस पे मेरा एडमिशन कैंसिल कर दिया गया, पैसा मेरा वापस नहीं मिल रहा है, आपका पैसा जरूर आपको वापस मिल जाएगा। फिर भी नहीं मिलता है, फिर एक लेंथी प्रोसेस है, किसी वकील साहब से आप मिलोगे और अपना रिकवरी सूट आप डालोगे कि मुझे अपना पैसा वापस चाहिए, वो एक लेंथी प्रोसेस है। बट उससे पहले आपको क्या करना चाहिए दोस्तों, मैं आपको बताऊं, हमारे पास बहुत ही रिसेंट में लास्ट ईयर जब कोविड का टाइम चल रहा था, बीस की बात कर रहा हूं, हमसे एक कंसल्टेंट ने, जो एजेंट है एक University का, उसने कॉन्टैक्ट किया। उसने बोला कि सर इस University के ऊपर मेरा आठ लाख नब्बे हज़ार रुपये का हिसाब किताब निकलता है, मेरा पैसा वापस नहीं दे रहे हैं, मेरे फ़ोन उठाते नहीं है और स्टूडेंट्स मेरे पीछे पड़े हैं, सर मैं कैसे करूं। दोस्तों आप बिलीव करना, उसके University के पीछे हम लोग पड़े, हमने लगातार फ़ोन किया, कॉल किया, हम उसकी वीडियो भी बनाकर डालने वाले थे कैसे कैसे University करती है, बट उसके बीच में ही जब University को पता चला कि अब पीछे मेरे लोग पड़ चुके हैं, उसका पैसा उसको रिफंड कर दिया गया। हालांकि कुछ पैसा काट लिया उस University ने, ट्वेंटी परसेंट पैसा काट लिया, बट बाकी सारा पैसा उसको वापस मिल गया। मतलब आपको अपने हक की लड़ाई लड़नी पड़ती है दोस्तों, हक की लड़ाई नहीं लड़ोगे ना कभी आपको आपका हक वापस मिलेगा भी नहीं। हक की लड़ाई लड़ना बहुत ज़रूरी है। आपका पैसा किसी University ने, College ने खा लिया, फाइट कीजिए। एक और हमारे पास रिसेंट का ही एक एग्जाम्पल था, एक University है यूपी में, उस University ने लगभग लगभग तेरह लाख रुपए एक कंसल्टेंट का मार लिया, मतलब कि एडमिशंस लिए, बाद में एडमिशन कैंसिल कर दिए, उसका फोन तक उठाना बंद कर दिया। बेचारा वो परेशान होकर बैठ गया क्योंकि वो जो कंसल्टेंट था वो वेस्ट बंगाल का था, वो वापस आ नहीं सकता था। लास्ट में सब पैसा उसका डूब गया। उसने जब हमसे कॉन्टैक्ट किया, हमने उसको बोला कि आपके केस में पैसा आपका है तो आपको हमारे साथ University चलना होगा, आप चलोगे, हम आपके लिए फाइट करेंगे, आपका पैसा आपको जरूर मिलेगा और जो स्टूडेंट्स परेशान कर रहे हैं आप उनको भी साथ लेकर आओगे तो उस पर भी सॉल्यूशन निकलेगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपको किसी भी तरह की परेशानी किसी भी College, किसी भी University से है, आप हमसे कांटेक्ट कीजिए। अगर बड़ी प्रॉब्लम है, जेन्युइन प्रॉब्लम है, हम आपके साथ जाएंगे College या University में, आपकी मदद करेंगे। पर छोटी मोटी बातों पर आप सोचो कि हम आपके साथ चलेंगे या बार बार आपका फ़ोन उठाएंगे, ये पॉसिबल नहीं है। आप उन चीज़ों के लिए हम लोगों को मेल कीजिए, कमेंट कीजिए, व्हाट्सएप मैसेज कीजिए, हम उसका सोल्यूशन आपको दे देंगे। उस सोल्यूशन से भी आप फॉलो करोगे तो भी आपकी चीज़ों का सोल्यूशन निकल जाएगा। या फिर कोई University आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई नहीं करती है या परेशान करती है, डॉक्यूमेंट इशू नहीं कर रही है, ट्रांसक्रिप्ट रह गई, Degree रह गई, ऐसी चीज़ों के लिए भी आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों कोई भी स्टूडेंट, ऐसे तो हमारे पास लगातार बहुत सारे मैसेजेस आते हैं कि आपकी पेमेंट College वापस नहीं दे रहा है, आपके डॉक्यूमेंट रख लिए वापस नहीं दे रहा है। इसका सिर्फ एक ही आंसर है, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आप अपने हक के लिए लड़ते नहीं हो। आप जब तक हक के लिए लड़ोगे नहीं तब तक आपको वो चीज़ें वापस मिलेगी भी नहीं, आपका हक मिलेगा नहीं। दोस्तों कभी भी हक मांगने से नहीं मिलता है, हक को छीनना पड़ता है। तो आपको लड़ना पड़ेगा, आगे तक जाना पड़ेगा, किसी की मदद लेनी होगी। आप खुद अपनी फाइट लड़ पाए बहुत अच्छी बात है, नहीं हो पाए तो हम हैं आपके साथ, क्योंकि हम स्टूडेंट्स के फेवर में, कंसल्टेंट्स के फेवर में उनकी फाइट करने के लिए, उनकी लड़ाई लड़ने के लिए तत्पर हैं, हमेशा तैयार हैं। आप हमसे कॉन्टैक्ट कीजिए, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूं हमारा आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपने जाना होगा किस तरह से आप College या University से फाइट करेंगे। और डिटेल में आप जानना चाहते हैं, आप कमेंट बॉक्स में हमें बताइए, हम उस पर एक वीडियो बनाएंगे, आपके अधिकारों के बारे में आपको बताएंगे, और ताकि आप जाकर उस University या College से अपने राइट के लिए फाइट कर सकें। दोस्तों अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह के एजुकेशनल वीडियोस आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।